जैसा कि दोस्तों पिछले एपिसोड में हमें ये दिखाया जाता है, वो लोग रेस्टोरेंट में आते हैं और रेस्टोरेंट में आते ही यहाँ पर एक बंदा रहता है जो सभी लोगों को चैलेंज कर डालता है। खैर, इन्हें कुछ मतलब नहीं रहता, ये लोग अपना आराम से खा रहे होते हैं। सभी बंदों को बाहर फेंक देने के बाद ये देखता है कि सिर्फ़ यही दोनों बचे हुए हैं। यहाँ पर फॉक्स ने अपने मुँह पे ज़्यादा खाना लगा लिया होता है तो मैंग उसे पूछ रहा होता है, कह रहा था कि अगली बार से तुम थोड़ा संभल कर खाना। लेकिन ये जो बंदा होता है काफ़ी गुस्से में रहता है, क्योंकि इसे ज़रा भी अच्छा नहीं लग रहा होता, ये जाता है, हमला करता है। मैंग अपनी एक ही उंगली से उसकी स्वॉर्ड को रोक लेता है और कहता है, मैंने पहले ही कह दिया है कि मुझे इन सब लड़ाई झगड़ों में ज़रा भी इंटरेस्ट नहीं है और साथ ही साथ तुम जिस प्रिंसेस की बात कर रहे हो उसमें भी नहीं, क्योंकि मैं तो उसे जानता तक नहीं हूँ। लेकिन वो बंदा कह रहा होता है कि नहीं, बात ये नहीं है। बात यह है कि मुझे ये लोली ज़रा भी पसंद नहीं है। जब भी मैं ऐसे बंदों को देखता हूँ तब मेरा दिमाग खोल उठता है और तब ये जाती है और उसके सर पर एक मछली धड़ाम से मारती है, कह रही होती है, तुम ये क्या बेवकूफ़ जैसी बात कर रहे हो? मैं कोई लॉली वॉली बिल्कुल भी नहीं हूँ। और हाँ मैं तुम्हें बता देना चाहती हूँ कि मेरे मास्टर कुछ कच्चे खिलाड़ी नहीं है। तुम्हें पता है इनकी कितनी गर्लफ्रेंड है? एक, दो, तीन, चार, वो सारा गिनाने लगती है। आज तक सफ़र में जितना भी उसे याद रहता है। लेकिन ये फिर भी बाज नहीं मानने वाला था। ये कह रहा था कि आज तो मैं इसे मार कर ही रहूँगा। मैं कहता है, ठीक है, अगर ऐसी ही बात है तब मुझे लगता है कि मेरे पास और कोई भी रास्ता नहीं है। अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि वो रेस्टोरेंट से बाहर निकलता है, धुआंधार एंट्री मारकर और कह रहा होता है, तुम्हारी स्वाद उतनी भी ज़्यादा बुरी नहीं है। क्या मैं तुम्हारा नाम जान सकता हूँ? मैंग बाहर निकलता है स्टाइल से और कह रहा होता है, तुम कमज़ोर हो, इतने भी लायक नहीं हो कि मेरा नाम जान सको। ये कह रहा होता है, चलो ये जानकर तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा कि मैं यहाँ पर अकेला एरोगेंट नहीं हूँ, कोई है जो मेरे ही जैसा है। लेकिन इससे पहले कि दोनों की लड़ाई आगे बढ़ पाती, वहाँ पे सिटी गार्ड्स आ चुके होते हैं। जैसे ही ये लोग देखते हैं कि सिटी गार्ड्स आ रहे हैं, तब ये अपने रास्ते भाग जाता है। बहुत अफसोस हो रहा होता है कि इसने मेंग से लड़ाई नहीं की और उधर मेंग भी फॉक्स को लेकर भागने लगता है तुरंत ही। और इधर ये लोग आ चुके होते हैं किसी कोने में और मेंग कह रहा होता है कि ये काफ़ी बुरा है, बेवजह। अभी मैं बेकार में ही किसी और से लड़ रहा था। सिटी गार्ड्स आ गए थे, सिटी गार्ड्स अगर पकड़ लेते तो दोनों को छोड़ते नहीं। तब तक स्पिरिट बाहर निकल चुकी होती है और कह रही होती कि नहीं, तुमने ये लड़ाई बेवजह नहीं लड़ी है, क्योंकि तुम्हें भी उस कंपटीशन में हिस्सा लेना पड़ेगा जहाँ पर वो लोग सबसे ताकतवर बंदे को अपना रिलेटिव बनाएँगे। और उसे समझ नहीं आ रहा होता है लेकिन क्यों। अब अगले सीन में हमें दिखाया जाता है वो रजिस्टर करने के लिए आ चुका होता है और यहाँ पर अपना नाम देते हुए सोच रहा होता है कि उसने मुझसे कहा था कि मुझे इस कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट करना ही पड़ेगा। वो इसलिए क्योंकि जो स्पेशल फ्लावर है वो प्रिंसेस के पास है और अगर ये प्रिंसेस के नज़दीक पहुँच गया तो उसे वो फ्लावर भी मिल जाएगा। हालाँकि इसे ज़्यादा कुछ नहीं करना है, अंत में प्रिंसेस को फुद्दू बनाना है और फ्लावर लेके भाग जाना है। ये कह रहा होता है ठीक है, अब नाम लिख दिया, अब वहाँ पर चले जाओ। लेकिन तब तक वहीं पर वो पीले बाल वाला बंदा आ जाता है और कह रहा होता है तुम आखिर तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? तुमने तो कहा था कि तुम में प्रिंसेस में जरा भी इंटरेस्ट नहीं है। लेकिन ये उसे इग्नोर कर रहा होता है, वो चिल्लाते रह जाता है लेकिन ये जवाब नहीं देता है। तब फॉक्स कहती है कि मास्टर जरा वहां देखिए, वो कौन है? हमें दिखाया जाता है ये तो पर्पल रहती है। वो सोच रहा था कि आखिर ये यहाँ पर क्या कर रही है। असल में यहाँ पर पर्पल भी उसी फ्लावर को लेने के लिए आई होती है क्योंकि वो फ्लावर सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसे पता नहीं रहता है कि आखिर प्रिंसेस इसके लिए मानेगी या फिर नहीं मानेगी, वो तो हमें आगे चलकर ही पता चलेगा।
मगर मैंग अपना मुँह इधर छुपा लेता है और चुपचाप अवॉइड करके उसे जा रहा होता है। फॉक्स उससे पूछती है कि मास्टर क्या हुआ, हम लोग उसे अवॉइड क्यों कर रहे हैं? वो कहता है कि नहीं, कुछ भी नहीं, बस ऐसे ही चलते रहो। वो सोच रही होती है मास्टर तो बहुत ज़्यादा ही दुखी लग रहे हैं। फिर जब ये पास होता है तो इसे ऐसा महसूस होता है कि ये एक इंचेंटमेंट की लाइन से बाहर निकल चुका है और ये कोई और नहीं बल्कि प्रिंसेस होती है जिसके लिए ये सारी लड़ाइयाँ हो रही थी। उसे लगता है कि उसकी दोस्त आ गई है तो वो अपने दोस्त से कपड़े मांग रही होती है और इधर इसने अपनी आँखें बंद कर ली होती है। वहाँ कुहासा रहता है, प्रिंसेस कह रही होती है कि ज़रा मेरे कपड़े तो लाना, और इधर ये चिल्ला के कह देती है कि जी प्रिंसेस अभी लाई, और सोच रही होती है मास्टर का मूड खराब है, यही अच्छा वक्त है, मैं उनके मूड को एकदम सही कर सकती हूँ और उन्हें भी मज़ा आ जाएगा। वो उसे कह रही होती है कि मास्टर आप जाइए, आप कपड़े लेके क्यों नहीं जा रहे हैं? लेकिन वो कह रहा होता है कि अरे नहीं नहीं, ये सब बिल्कुल भी सही नहीं होगा। ये बता रही होती है अरे मास्टर आप जाइए तो कुछ भी नहीं होने वाला, लेकिन ये कह रहा होता है इशारों इशारों में नहीं, अरे ये सब करना ज़रा भी ठीक नहीं रहने वाला है। ये कह रही होती है लेकिन मास्टर यही आपके पास अपॉर्चुनिटी है। तब प्रिंसेस देख रही होती है कि अरे क्या हुआ, आखिर ये इतनी देर क्यों लगा रही। जब वो मुड़ के देखती है, देखती है कि ये दोनों है, वो गुस्से में आ जाती है और दोनों पर एक बहुत ही जोरदार हमला कर देती है अपने वाटर अटैक से, लेकिन ये अपने स्वॉर्ड निकाल लेता है और उसे रोक लेता है। प्रिंसेस ने कपड़े पहन लिए होते हैं, कह रही होती है कि तुम्हारी इतनी हिम्मत, मुझे झाँक कर देख रहे थे, मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाली हूँ। और इस तरफ स्पिरिट कह रही होती है कि यही अच्छा मौका है, हमें तुरंत ही उस फ्लावर को ले लेना चाहिए। लेकिन मैंग के लिए दिक्कतें काफ़ी बढ़ने वाली रहती है क्योंकि वो प्रिंसेस को एक कमज़ोर खिलाड़ी बिल्कुल भी नहीं है, वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। और इधर कह रहा होता है उससे कि आ जाओ चलो लड़ते हैं। फिर क्या था, प्रिंसेस अपना बहुत ही बड़ा बॉल उसके तरफ फेंकती है, ये स्वॉर्ड से रोकने की कोशिश कर रहा होता है लेकिन प्रिंसेस की एनर्जी ज़्यादा निकल जाती है और ये बहुत जोरदार पीछे जाकर गिर चुका होता है। साथ ही साथ इसके मुंह से खून भी निकल गया रहता है। फॉक्स कह रही होती है मास्टर आप ठीक तो हैं? तब तक प्रिंसेस आ जाती है और कह रही होती है तुम, मैं तुम्हें भी नहीं छोड़ने वाली हूँ। वो प्रिंसेस जो रहती है उसे लोगों के ऊपर रहना ज़्यादा पसंद है, जैसा कि अभी आप देख सकते हैं। तब तक प्रिंसेस की जो दोस्त रहती है वो चिल्लाते हुए प्रिंसेस के पास आती है। वो कह रही होती है कि प्रिंसेस ताइयान सेक्ट के मास्टर आपसे मिलने के लिए आए हैं। प्रिंसेस कहती है ओ तो ये तुम हो। वो पर्पल और उसके साथी के बारे में बोल रही होती है। पर्पल की जो साथी होती है वो देखती है, कहती है अरे ये तो मास्टर मेंग है। पर्पल कहती है तुम जरा अपना मुंह बंद रखोगी, मुझे खुद जाकर देखने दो कि क्या हो रहा है वहां पर। प्रिंसेस कहती है ओ सिस्टर तो ये तुम हो, स्वागत है तुम्हारा। और मैंग को लगता है कि यही उसके लिए फायदे का मौका है, ये तुरंत ही वहां से निकल सकता है। तो ये बिल्कुल वैसा ही करता है, ये प्रिंसेस को पैर को पकड़ लेता है और उसे घुमाकर फेंकने की कोशिश कर रहा होता है। लेकिन प्रिंसेस भी कच्ची खिलाड़ी नहीं रहती है, वो मैंग को पकड़ लेती है, साथ ही साथ फॉक्स भी हमारे मैंग को पकड़ लेती है और फिर तीनों साथ में ही पुल के अंदर गिर चुके रहते हैं। देखने में कम रहता है लेकिन ये पुल काफी गहरा रहता है। हमें पता चलता है कि प्रिंसेस को तैरना ही नहीं आता है और ये डूब रही होती है, इसे सांस भी नहीं आ रही थी, धीरे धीरे सांस भी बंद हो जाएगा। लेकिन जो हमारा मैंग रहता है वो बहुत ही दयालु रहता है। वो सोच रहा था कि मैं इसे ऐसे मरने के हालात में नहीं छोड़ सकता हूँ, अगर इसे तैरना नहीं आता है तो मुझे इसे सांस देनी पड़ेगी, यानी बीप। मगर स्पिरिट कह रही होती कि तुम ये क्या बकवास सी चीज में अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, वो फ्लावर लो और चुपचाप यहाँ से निकलते बनो, किसे परवाह है ये मरे चाहे जिंदा रहे। वो कहता है कि तुम भी ना, एक जेंटलमैन कभी भी किसी लेडी को मुसीबत के हालात में पीछे नहीं छोड़ता है और मैं तो खास करके भी नहीं छोड़ सकता हूँ। फिर वो उसे बीप दे रहा होता है और सोच रहा था कि नहीं मैं इसकी जान बचा रहा हूँ, ऐसा वैसा कुछ भी नहीं कर रहा हूँ, मुझे वो सब बिल्कुल भी नहीं सोचना चाहिए। और इसे देखकर तो फॉक्स की आंखें खुली की खुली रह जाती है। वो सोच रही होती है कि आजकल तो मास्टर इन सभी चीज़ों में और भी ज़्यादा बेहतर होते जा रहे हैं।
इधर हमें दिखाया जाता है कि उन्होंने ड्रेनेज को खोल दिया रहता है, सारा पानी गिर रहा होता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि उसकी फ्रेंड आ चुकी होती है, प्रिंसेस की जान भी बच चुकी होती है। प्रिंसेस कह रही होती है कि मैं तो ठीक हूँ, लेकिन उन चोरों को क्या, जाओ और उन्हें पकड़ो। तब उसकी फ्रेंड सारे गार्ड्स को ऑर्डर दे देती है कि जाओ चारों तरफ शहर में फैल जाओ और वो चोर बचने नहीं चाहिए। फिर क्या था, सारे गार्ड्स उन्हें ढूंढने के लिए निकल चुके होते हैं। इधर ये लोग काफी दूर आ चुके होते हैं। फॉक्स कह रही थी मास्टर आप ठीक तो है ना? ये कह रहा होता है कि हाँ हाँ मैं लगभग ठीक ही हूँ, बस एक बार पानी बाहर निकल जाए। लेकिन स्पिरिट बाहर निकल जाती है और कह रही होती क्या हुआ, तुम इतने ज़्यादा गुस्से में क्यों लग रहे हो? वो कहता है कि ये सब सिर्फ तुम्हारी वजह से हुआ है, हम दोनों तुम्हारी वजह से इस मुसीबत में फंसे हैं। वो कहती है तुम्हारे पास कोई एविडेंस नहीं है, एविडेंस के बिना बोलो मत तुम, समझे? और वैसे भी इसमें मेरी गलती कैसे हो सकती है, कुछ है तो मुझे बताओ। वो कहता है अच्छा मैं और फॉक्स बिना तुम्हारी पावर की मदद के कैसे उस बैरियर से पास हो सकते थे, जबकि वो बैरियर इतना ज़्यादा मजबूत था, और तुम कहती हो कि एविडेंस नहीं है। स्पिरिट कह रही होती है कि आखिर तुम किसके बारे में बात कर रहे हो, कौन सा इंचेंटमेंट, कौन सा बैरियर, मुझे तो कुछ भी याद नहीं है। अरे हाँ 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 रुको, मैं तुम्हें ये बता देना चाहती हूँ कि तुम चुपचाप प्रिंसेस के पास वापस जाओ, क्योंकि तुम्हें पहले प्रिंसेस को फंसाना है और प्रिंसेस को फंसाने के बाद वो फ्लावर वापस लेना है, तभी मैं आगे भी तुम्हारी मदद करूंगी। और यहाँ पर खड़े खड़े रह के अपना वक्त बर्बाद बिल्कुल भी मत करो, कॉम्पिटिशन के लिए चलो तैयार रहो जाओ। स्पिरिट इधर कह रही होती है एक तो इसने बिना कपड़ों वाली लड़की को देख लिया, साथ ही साथ किस भी कर लिया, पकड़ भी लिया था, और इसका चेहरा तो देखो लग रहा है कि कितना ज्यादा उदास है। वो कहता है कि तुम ये क्या कह रही हो। स्पिरिट कहती है अच्छा अच्छा चलो चलो अब कंपटीशन शुरू होने वाला है, तुम्हें कंपटीशन जीतना भी तो है। लेकिन ये कह रहा होता है देखो वो कोई कंपटीशन नहीं है, वो लोग अपना रिलेटिव रिलेटिव चुन रहे हैं, मैं बिना मतलब का घर का दामाद बन जाऊंगा उनका। लेकिन वो कहती है अरे चलो तो कम से कम। और इसी के साथ साथ ये एपिसोड यहीं पे खत्म होता है। फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।